गुद बार्निक स्टूड्ट्स क्लास पाइफ मैट्स ऐक्ससाइज 12.2 एपाट एड़ स्टूड्स देखो उपर आपको टाइम दिया गया है जिन्हें आपको एड़ करना है तो देखो क्लास भूर भी आपने टाइम को कैसे एड़ करते हैं वो सिखा था फॉर्स देखो आप को 25 hours and 25 minutes को add करना है तो बच्चे देखो पहले minute column को add को आड़ कर हो 5 plus 5 10 4 plus 2 6 6 plus 1 7 5 जी वो आपको 65 hours and 70 minutes आपका answer आघ तो बच्चा देखो 70 minutes 70 minutes आ रहा है तो यहां पे अगर आपका number है वो 60 आ 60 से अबब आता है तो बच्चे देखो 60 से आपका बनार बन जाते हैं तो यह 60 मिनिट से आपका बनार बन जाएगा तो यह वान आर आग वाले कोलम में जला जाएगा 66 हो गए यहां कितने मिनुट से सिवंटी माइनस सिटी टैन तो एड करने पर सिक्स्टी सिक्स आहर एंड टैन मिनिट सो के बच्चा याद रखना है अगर मिनिट वाले कोलम को आप कर रहे हो और आपका नंबर 59 59 से कममा रहे है तो तो आप उसे ही लिखोगे लेकिन अगर आपका नंबर 60 से अब आ रहे है त बच्चे हैं आपको 60 मिनिट्स को 60 मिनिट्स के वन अर्वर मनाके आयर वाले कॉलम में पर बढ़ा देना है और एतने पूछे में उन्हें भाले इन इनक्स टारा फाले लिफ होगा। जात आया ? ओके नर्व लों तो बहुत करो जिरो जीरो जीरो है उपर आप आपको यह करना है एक के औह एक चुई है यह यू इंप लेजि़ो में से जीरो आपको सब्ट्राक्ट करो बोरों करों बत्चा आप मेनट वाला जो है जो है पूरा लो दोनों डिजिट को एक साथ पढ़ो जीरो में से आपको 37 को सब्ट्राक्टर नहीं है तो यह 0 मिनिट क्या करेंगी यह 40 आर्स के पास जाएंगे और 40 आर्स से करेंगे हैं अपना वानार बोरो देदो तो वानार अपना वानार इस मिनिट को दे देंगे तो देखो वनार मिनिट के पास आगया तो मिनिट के पास देखो कितने मिनिट आएंगे वनार में कितने मिनिट होते हैं 60 मिनिट होते हैं तो 60 मिनिट इसके पास आ गए और इसका वनार कम हो गया तो इससे बचे wait 39 minutes sorry 39 hours अब subtract करो 60 minus 37 हुआ आपका 23 अब इसे subtract करो 39 minus 32 हुआ आपका 7 तो answer हुआ 7 hours and 23 minutes ओके बच्छा तो ऐसे गरना है आपको बिने subtract भी आपको बिने सब्सक्राइक होंगे अब आते हैं सी पार्ट सॉ आपको फॉलोविंग स्टोरी सम्स फॉल्स्ट है आपका कार्थिक स्टोरी इस फॉर 2 hours 15 minutes वेर्स कुष्ट स्टोरी इस अर्ली फॉर 1 hour 45 minutes who studies for a longer period and by how much देखो कार्थिक ने 2 hours 15 minutes तक स्टोरी करी जबकि कुष्ट ने 1 hour 45 minutes सकी स्टोरी करी तो बदाएए किसने लंबे जमें तक स्टडीं करें और कितने ज़्यादा स्टडींकर्थी देखक ने स्टैडीं करी टूर्ट स्टैडीं करें और कakesने इस यदो कर्थी चाल पीरिट यांट्ट्रा गुश्क कर आपको सैद्टिंग लिखते पाल today सुथ जो आपका कार्ती कि उसने 30 मिनिट्स चाहदा स्टडी करी है कुछ से सब्ट्रैक्र ने पर 30 मिनिट्स आया वापका अंसर है देखो एक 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 डूरी है जिसे 7 आर्स 25 मिनिट्स में कवर रही है और वही दूरी एक सुपर फास्ट ट्रेंड 5 आर्स 45 मिनिट्स में कवर कर रही है तो बताइए अगर आप सुपर फास्ट ट्रेंड में ट्रैवल कर रही है तो आपके कितने टाइम कितना टाइम सेव हो रहा कितना टाइम बच रहा है आपका कर रहे हैं तो देखू सेम डिस्टेंस से आपसीम दूरि यह अब एक्स्प्रेस जेंड कितना देखू कितने टायमें कावर कर रहे हैं वुस्टेंस सेवनार्ज हुअनस फिस्टेंस में और स्वपरूर कर सेवनार्ज्ग कर रहे हैं और 70 मिन चलि순ic सिर्ण स्टैंट सेंधिक टूरे से किसे निकल आएगा जो उसने पूरे दिन में च्टाइब रिटी करी तो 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 आप ही इसे पूरे दिन में प्रीवी अश्ष चेडी करें मौर्निंग टाइम इवनिंग टाइम दोनों को एड़ कर दो तो आप रोटल टाइम निकलाएगा जो उसने पूरे दिन में स्टडी करी तो टू आर्ट फिफ्टी मिनट्स प्लस वानार फिफ्टी मिनट्स हुआ आपका पूर आर्स एंड फाइफ मिनट्स ओके बिच्चा क्ल फर्स दिया गया है 8 a.m. sorry 8 10 a.m. to 1.40 p.m. देखो यह टाइम पीरिड है आपका 8 10 a.m. से लेकर 1.40 p.m. बताओ बीच में कितना समय आ रहा है कितने घंटे कितने मिनट्स का समय बीचे पढ़ रहा है तो देखो 8 10 a.m. से लेकर पहले 12 नून तक का टाइम निकाल लो कितने आर्स कितने मिनट्स हुए फिर 12 नून से लेकर 1.40 p.m. तक का टाइम निकाल लेना आप जैसे कि जानते हो बच्चे देखो एम में टाइम आपका चल रहा है तो जैसे ही आपके दो पहर की 12 नून होता है दो पहर के 12 बारा बस्ते है तो आपका पी-म स्टार्ट हो जाते है तो देखो क्या करोगे आप 8 a.m. से 12 नून तक की बीच का टाइम निकालीए तो 8 a.m. से 8 a.m. के बाद 9, sorry 8 10 a.m. के बाद 9 10, 10 10, 11 10 11 10 के बाद 12 10 तो जादा हो जाएगा हमें सिर 12 नून तक का निकालना है तो यह 3 आर्स तो हो गए और देखो 11 10 से 12 के बीच में आपकी 50 मि तो यहां पर 12 नून से 140 पीम की बीच का टाइम पिरिट हुआ देखो यहां पर 12 के बाद देखो 12 के बाद वन आया आपका 140 वन आर 40 मिनिट्स अब इन दोनों को प्लस कर दो आप प्लस करने पे आ रहा है 5 आर्स एं 30 मिनिट्स तो बच्चे ऐसे करना है आजी देखो रहा है 9 10 a.m. to 4.50 p.m. तो 9 10 a.m. से पहले 12 नून तक का टाइम निकालो फिर 12 नून से 450 की बीच का टाइम निकालो फिर दोनों को प्लस कर दो तो ऐसे आप ए डूरेशन निकालोगे कि इनकी बीच में कितना टाइम पिरिट आ रहा है कितने आर्स और मिनिट्स आ रहे हैं अब आत मतलब जो भी काम है जोजी चल रही है किस टाइम करीगे किस दिन शुरू करीगे ई किस समिक हितम उअठल हुई आपका टायर आएगा कितने दिन वह चली जैसरी ककpp गया है काम 26 देज चला है तो बताओ फिनिश कब होगा तो बच्चे 21st December से December का मन 31 देज का होते है आपका 31 तक काउंट करो कितने डेज हुए तो 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 तो बच्चे आपके डेज आ देखो 11 देज हो गये है अब आगे क्या करना है देखो और आगे चलना है तो और आगे 26 देज पूरा आगे जाना है आपको पच्चे पूरा आगे जाईए दिसेंबर के पर जैन्वरी स्टाट हो जाएगा आपका तो 21 दिसेंबर से बोलना शुरू करो और 26 टेस पूरे करो और देखो कॉंसी जेट पे आप पहुंशते हो 21st December, 22 December, 23 December, 24 December, 25 December, 26 December, 27 December, 28 December, 29 December, 30 December, 31 December फिर देखो थर्टी इन दिसम्बर के बाद 1st January, 2nd January, 3rd January, 4th January, 5th January, 6th January, 7th January, 8th January, 9th January, 10th January, 11th January, 12th January, 13th January, 14th January, 15th January तो बच्चे 26 days complete, 26 days वाला जो दिन है आप पहुंचे 15th January पर, तो फिनिश इन टाइम में 15th January आएगा ओके बच्चा ऐसी दिखो 19th November दिया गया, 25 days दिये गए है, तो 19th November से डेट बोलना शुरू करो, 25 days पूरे complete कर जाओ, 25 पर आप जिस डेट पर पहुंचोगी वा आपका अंसर होगा नेक्स भी ऐसी होगा, आप देखो 4th वाला उल्टा है, फिनिशिंग डेट दी की, स्टार्टिंग डेट बतानी है, तो बच्चे आप बेकवर्ड काउंटिंग करना, 2nd April से पीछे की दिरफ जाओ, 1st April, 31st March आजाएगा आपका, 30 March उल्टे जाओ, 13 days पूरे 30 नमबर उल्ट इसमें आपको स्टोरी समसिये गए है, नीमा स्लीप अट 9.30 पी-म गैट सब एट 6.30 एम, पर हाव लोंग ड़स शीप, देखो नीमा जो है, वो रात को 9.30 पी-म पर सूजाती है, और मॉर्णिंग में 6.30 एम पर जग जाती है, तो बताओ वो कितनी दिर तक सूती है, देख जाती है, देखो नाइन थर्टी पी-म टु टु ट्वाल मिडनाइट, देखो 9.30 पी-म से 12.00 रात के बारा बहर तक की बीच में कितना सही पीरिट आया, वीकि बाद में देखो फिर आपका जोई पी-म खताम हो जाया, तो नाइन थर्टी के बाद टैन थर्टी, एलेवन थ से 6.30 की बीच का टाइम पीरिड होगा, 6.30 आर्स, इन दोनों को एड़ कर दू, एड़ करने पे आया, 9 आर्स, ओकी बिच्चा, तो ऐसे ही आपको से निकालना है, देखो second भी आप कैसे, जाती ने अपने ओफिस में, 12 जन्वरी को लीव के लिए अपलाए करा, और वो 20 जन्वरी के बाद, आप 40 जन्वरी के बाद, आप 40 जन्वरी तक काउंट करना सुरू करो, और देखो आप तहां पहुंच होगे, बच्चे देखो, एक कोर मैध थर्याद उपर चलु आप इसके लाबाद, एक लिए जन्वरी से स्टार्ट करो आप, जन्वरी थार्टी ज कि आपको 12 जैन्वरी से 31 जन्वरी तक आपको 20 देज हुए अब 40 देज रने 20 देज तो हो गए 20 देज और करने है तो वन फैप से 25 तक और 20 देज हो गए तो 40 देज कम्पीट 25 तक चुट्टी उसने अप्लाए करी है फिर ऑफिस कब जोइन करेगा 21st प्राइबरी को ओके बच्चा क्लियर है ऐसी देखो थर्ड है आपका नितिन वस दाउन विद मिजर्स और देज अटाइंड देज स्कूल फों मार्च 23 तो अप्राइल 8 और हाव मनी देज तेज नितिन रिमेंस अप्संट देखो नितिन वो नितिन विमार हो गया तब है ठीक नहीं है उसके इसले फो स्कूल नहीं आ सकता और वो 23rd मार्च से 8 अप्राज तक अप्राइल तक नहीं आरा और वन अप्राइल से 8 अप्राइल तक 8 देज तो 9 प्लस एट होगे आपका 17 देज तक वेपसंट रहा ओके विच्छा तो ऐसी आप इसे गरोगे सभी आपके ऐसे होगे नहीं रीट करना अंडर्स्टेंड करना दैर आप इने स्वर्प करना और तो देखिए आप को क्या करना है आज आपको इन दोनों एक्सेस को अपनी नोटबुक में करना है और अच्छे से इनकी प्राक्टिस करना है ओके स्टूटेंट्स आज के लिए इतना ही काफी है आप से फिर होगी मुलाकात नेक्स वीडियो में थैंक यू